एक गो दिल मंगवैया हजार बा।
ये जो आपका एक गाना बहुत ही काफ़ी तेज़ी से वायरल हो रहा है, जो एक ही गो दिल मंगवैया हज़ार बा, बहुत दर्शकों का भी बहुत काफ़ी प्यार मिल रहा है।
जी अ, सभी दर्शकों को एक बार पुनः जो है कोटि कोटि प्रणाम करते हुए धन्यवाद ज्ञापित कर रहा हूं कि आप लोग इतना आशीर्वाद प्यार दुलार दे रहे हैं। दो महीने के अंदर तेरह लाख रील इस पे बने हैं। भोजपुरी का पहला गाना है अ, जिस पे दो महीने के अंदर तेरह लाख रील बने हैं। तो दिल एकदम बाग बाग है। बाकी व्यूज़ भी बहुत अच्छे आ रहे हैं। मार्केट में यह गाना बज भी रहा है। ऐसे ही आशीर्वाद प्यार दुलार हम सभी पर बनाए रखिए ताकि हम लोग हमेशा बढ़िया बढ़िया गीत देते रहें।
वो गाना सबसे पहले आप दर्शकों को सुना दीजिए।
बिल्कुल। अ, new Khortha video series channel पे वो गाना रिलीज है। राज भाई और खुशी राज जी एक्ट किए हैं और इस गीत के लिखे हैं अ, सिद्धू तिवारी, अर्जुन शर्मा जी, म्यूजिक दिए हैं आर्या शर्मा जी। हम और शिल्पी राज जी इस गीत को गाए हुए हैं। सबसे पहले अ, हम उसमें गुनगुनाते हैं कि हमके पीछे तू कबले घुमैबू हो, अपन बॉयफ्रेंड कबले बनैबू हो, हमके पीछे तू कबले घुमैबू हो, अपन बॉयफ्रेंड कबले बनैबू हो, इहे जाने खातिर दिल बेकरार बा। अरे ए हो का हो, अरे ए हो का हो, एके गो दिल मंगवैया हजार बा, पीछे पड़ल पूरा यूपी बिहार बा, एके गो दिल मंगवैया हजार बा। कि बेवफा में नाम अपन हिट कैले बिया, अरे बेवफा में नाम अपन हिट कैले बिया, दिल से हमरा प्यार के डिलीट कैले बिया, दिल से हमरा प्यार के।
नमस्कार प्रणाम, मैं Honey कुमार सिंह, आप देख रहे हैं BNR NEWS REPORTER। मैं आ चुका हूं भोजपुरी की सुपरस्टार सिंगर nagenderujala जी के पास, जो भोजपुरी इंडस्ट्री में बहुत सारी इनकी मूवी आ चुकी है, भोजपुरी में बहुत ही काफ़ी तहलका मचा रहे हैं। हर साल ये उनकी गाना मतलब ब्लास्ट होता ही है। जो हमारे साथ अभी देख रहे हैं कि मौजूद है, इनकी गाना एक बहुत ही काफ़ी तेजी वायरल हो रहा है, इंस्टा पे बहुत सा काफ़ी रील्स भी बन रही है। सबसे पहले आपको स्वागत है हमारे चैनल में।
आपका भी स्वागत है और BNR news देखने वाले सभी आदरणीय दर्शकों को सादर प्रणाम है।
कैसे हैं?
बहुत अच्छे हैं, आप कैसे हैं?
बढ़िया। ये जो आपका एक गाना बहुत ही काफ़ी तेज़ी से वायरल हो रहा है, जो एक ही गो दिल मंगवैया हजार बा, बहुत दर्शकों का भी बहुत काफ़ी प्यार मिल रहा है।
जी, अ, सभी दर्शकों को एक बार पुनः जो है कोटि कोटि प्रणाम करते हुए धन्यवाद ज्ञापित कर रहा हूं कि आप लोग इतना आशीर्वाद प्यार दुलार दे रहे हैं। दो महीने के अंदर तेरह लाख रील इस पे बने हैं। भोजपुरी का पहला गाना है जिस पे दो महीने के अंदर तेरह लाख रील बने हैं। तो दिल एकदम बाग बाग है। बाकी व्यूज़ भी बहुत अच्छे आ रहे हैं, मार्केट में यह गाना बज भी रहा है। ऐसे ही आशीर्वाद प्यार दुलार हम सभी पर बनाए रखिए ताकि हम लोग हमेशा बढ़िया बढ़िया गीत देते रहें।
वो गाना सबसे पहले आप दर्शकों को सुना दीजिए।
बिल्कुल। आ, new Khortha video series channel पे वो गाना रिलीज है। राज भाई और खुशी राज जी एक्ट किए हैं और इस गीत के लिखे हैं अ, सिद्धू तिवारी, अर्जुन शर्मा जी, म्यूजिक दिए हैं आर्या शर्मा जी, हम और शिल्पी राज जी इस गीत को गाए हुए हैं। सबसे पहले अ, हम उसमें गुनगुनाते हैं कि हमके पीछे तू कबले घुमैबू हो, अपन बॉयफ्रेंड कबले बनैबू हो, हमके पीछे तू कबले घुमैबू हो, अपन बॉयफ्रेंड कबले बनैबू हो, इहे जाने खाती दिल बेकरार बा, अरे ए हो का हो, अरे ए हो का हो, एके गो दिल मंगवैया हजार बा, पीछे पड़ल पूरा यूपी बिहार बा, एके गो दिल मंगवैया हजार बा, पीछे पड़ल पूरा यूपी बिहार बा।
अच्छा, भोजपुरी इंडस्ट्री में जैसे आप स्टार्टिंग में तो आप राइटिंग का काम करते थे, तो अचानक आप सिंगिंग लाइन कैसे मतलब चूज कर लिए?
अ, देखिए, पहले अ, सही कहा आपने कि हम पहले गीत लिखते थे। गीत लिखने के पहले हम हिंदुस्तान पेपर में एक कॉलम आया करता था काँव काँव, उसमें हम काँव काँव लिखते थे।
हाँ हाँ।
और दैनिक जागरण में नहले पे दहला आता था, उसमें भी हम लिखा करते थे।
हाँ हाँ।
उसके बाद हमारी अ, किताबें जो है, दो किताबें छपी, राष्ट्रीय गीत की किताबें, अ, नारायण बुक डिपो पटना से। तो अ, लिखने के साथ साथ गाने का भी शौक़ रखता था, बट जो परिवार की स्थिति हमारी अच्छी उस वक्त नहीं थी, क्योंकि उस वक्त मुझे याद है कि एक एल्बम को बनाने के लिए लाखों से अधिक खर्च करने पड़ते थे। आठ गाने लिखवाने पड़ते थे, आठों के म्यूज़िक बनवाने पड़ते थे, उसको गाना पड़ता था, फिर शूट करवाना पड़ता था, फिर कंपनी को ले आकर के देना पड़ता था। कंपनी स्टार्टिंग में नए रहने पर कंपनी कहती थी कि भाई आपको ही खर्च करने पड़ेंगे, तो पोस्टर बनवाइए और कैसेट बनवाइए, वहाँ पर भी इन्वेस्ट करना पड़ता था।
पैसा दो। हम्म हम्म।
उसके बाद वो कैसेट ले करके और जो है दुकान दुकान घूम करके जो है बांटना पड़ता था।
तो वहाँ पर भी खर्च लगते थे, तो ज़्यादा खर्च लगते थे। तो जो है कुछ दिन तक हम गीतकारी किए और उसके बाद मेरी स्थिति जब ठीक ठाक होने लगी, कुछ पैसे आए, हमारे मित्रों ने हमको मदद किया, लक्ष्मी रिकॉर्डिंग स्टूडियो थावे से मुझे मदद मिला, तो फिर मैं गायकी शुरू किया और आज आपके सामने हूँ।
अच्छा, भोजपुरी सॉन्ग में जैसे राइटिंग से मतलब कब से आप स्टार्टिंग किए थे?
अ, हम तो अ, जब पढ़ते थे अ, दसवीं क्लास में, तब से हम लिखना शुरू किए थे।
कितने साल पहले?
अ, करीबन मुझे हो गया अ, आपको बीस बरस।
बीस बरस।
जी।
अच्छा, भोजपुरी में जैसे आपका सबसे पहले मतलब जैसे गाना कौन सा ब्लास्ट किया था, मतलब सबसे स्टार्टिंग?
स्टार्टिंग गीत अँखिया फर फर फरकता दिलवा धक धक धड़कता, एंगल म्यूजिक से सीडी और डीवीडी के ज़माने में जो है वो गाना जो है रिलीज हुआ। हम और खुशबू उत्तम जी गाए थे, समसमील जी म्यूजिक दिए थे, अर्जुन शर्मा जी ने लिखा था और रिकॉर्ड हुआ था लक्ष्मी रिकॉर्डिंग स्टूडियो था में।
अच्छा, वो गाना सुना दे, क्योंकि उस गाना के तो मैं भी फैन हूँ, क्योंकि गाना मैं भी बहुत ही काफ़ी सुना हूँ।
जी, डुएट सॉन्ग है। अ, सबसे पहले अ, खुशबू उत्तम जी गाती हैं।
हम्म।
अँखिया फर फर फरकता, दिलवा धक धक धड़कता, अँखिया फर फर फरकता, दिलवा धक धक धड़कता, सजना सजना हमरा दिल में समा जा, प्यार करेला मन तरसता, अँखिया फर फर फरकता, दिलवा धक धक धड़कता। फिर हम उसमें गुनगुनाते हैं, सेम लाइन रहता है मेरा भी। हम्म, कि अँखिया फर फर फरकता, दिलवा धक धक धड़कता, सजनी सजनी हमरा दिल में समा जा, प्यार करेला मन तरसता, अँखिया फर फर फरकता, दिलवा धक धक धड़कता। रात को प्रोग्राम प्रोग्राम दिया था, थोड़ा सा आवाज लगा हुआ है।
आवाज़ भी आपकी आपका आवाज़ भी बहुत ही काफ़ी मतलब हाई स्केल है। और उसके बाद से जो भी आपका गाना जो ब्लास्ट किया है, कोई अश्लील उस सॉन्ग में नहीं है। ऐसे आजकल जो भी सिंगर आ रहे हैं मतलब सोच रहे हैं कि अश्लील से ही मैं फेमस हो जाऊँ, अश्लील गा रहे हैं।
अपनी अपनी सोच होती है, ठीक है, अपनी अपनी सोच होती है।
मतलब आप भी अश्लील वगैरह मतलब
मैं तो यही कहता हूँ कि देखिए, कभी भी किसी भी साल आप उठा कर देख लीजिए, अच्छे गाने क्या नहीं बजते हैं क्या?
बहुत बजता है आपका जो भी जो ट्रेंड कर रहा है अभी अच्छे गाना ही है ना,
अच्छे गाने अभी देखिए, अभी के डेट में बहुत अच्छे गाने बज रहे हैं। अगर दस गाना आप कहीं सुनिएगा ना तो आठ से नौ गाने जो है उसमें अच्छे गाने आपको बजते हुए।
बजते हैं। हम्म।
तो ऐसा नहीं है कि अश्लील ही गा करके आदमी हिट कर सकता है। हाँ, कभी-कभी जाने अनजाने में आदमी शुरुआत करता है तो समझ में नहीं आता है कि कुछ गाने जो है गा देता है, ठीक है, मगर जब आदमी देख लेता है, दुनिया देख लेता है कि नहीं भाई क्या है, कैसे है, किस गीत को लोग सराह रहे हैं, किस गीत को सुनना पसंद कर रहे हैं, किस गीत पे जो है वाहवाही मिल रही है, तो आदमी को उस वक्त भी समझ लेना चाहिए कि मुझे जो है क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए।
अच्छा, भोजपुरी में जैसे आपका बहुत ही काफ़ी जैसे अभी मूवी वगैरह आ रहा है कि नहीं?
एक फिल्म हमारी रिलीज हो चुकी है, आर्मी की जंग, और उसके बाद से तीन फिल्में हमारी बन करके तैयार है, आने वाली है।
हम्म।
महिमा छठी मैया के भक्ति फिल्म है, बड़े लेवल की फिल्म है, और आप देखेंगे इस फिल्म को तो लगेगा कि हाँ कुछ बना हुआ है। क्योंकि आज के आधुनिक परिवेश के कोई भी कपड़ा, खान,
जाते जाते एक दर्शकों को एक सैड सॉन्ग सुना दीजिए, सैड सॉन्ग।
एक लाइन में गुनगुनाऊंगा सैड सॉन्ग। कि बे बेवफा में नाम अपन, थोड़ा सा गला जो है बैठा हुआ है प्रोग्राम के वजह से। कि बेवफा में नाम अपन हिट कैले बिया, अरे बेवफा में नाम अपन हिट कैले बिया, दिल से हमरा प्यार के डिलीट कैले बिया, दिल से हमरा प्यार के डिलीट कैले बिया, कि जिंदगी के संगे हमरा हो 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 हो, कि जिंदगी के संगे हमरा चीट कैले बिया, दिल से हमरा प्यार के डिलीट कैले बिया, दिल से हमरा प्यार के डिलीट कैले बिया।
जो आपका गाना था दिल छू देगा, ऐसे ऐसे गाना जो आपके जो भी गाना होता है बम ब्लास्ट होता है, अच्छा ही होता है। तो आप देख रहे थे BNR NEWS। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए कि इनकी आवाज़ कैसी है। प्रणाम।